हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel online exam warrior में। दोस्तों, एनटीपीसी का एग्जाम जो आप लोगों को 28 दिसंबर से होने वाला है, तो जिन लोगों का 28 दिसंबर के एग्ज़ाम है उन लोगों के लिए, और जिनका बाद में भी होना है, जबकि फर्स्ट फेज के बाद सेकेंड फेज या थर्ड, थर्ड फेज, जो भी आप जब भी होना है, इस बार अगर एनटीपीसी अगर ग्रुप डी देने वाले हैं तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आप लोग एक बार जरूर देख कर जाइए। तो आज इस वीडियो में हम आपको प्रीवियस ईयर आपको क्वेश्चन लेकर के आए हैं, जिसमें आपको एनटीपीसी जो 28/3/2016 को फर्स्ट शिफ्ट में पूछा गया था, 28/3/2016 को सेकेंड शिफ्ट में पूछा गया था और 28/3/2016 को जो थर्ड शिफ्ट में पूछे गए क्वेश्चन थे, इन सभी क्वेश्चनों को आज इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। दोस्तों, थोड़ा बुक में पेन लगा हुआ है, टिक लगा हुआ है, उससे आपको लोगों को कोई दिक्कत नहीं होगा, तो आप लोग कमेंट मत कीजिएगा ये सब कि सर किसमें पेन लगा है या लिखा हुआ है। बस एक बार टिक लगा हुआ है तो उससे कोई दिक्कत नहीं, बस कुछ ही वीडियो में आएगा, मतलब दो चार पन्ना में लगा हुआ है, उसके बाद फिर पूरा बुक सही है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। देखिए, पहला क्वेश्चन है आरआरबी एनटीपीसी स्नातक स्तर स्टेज फर्स्ट का जो एग्जाम हुआ था 28/3/2016 को फर्स्ट शिफ्ट में, ये क्वेश्चन है। तो कोणार्क मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो यह क्वेश्चन पूछा गया था कि कोणार्क मंदिर का निर्माण किसने करवाया था। देखिए, अगर एक बार देख लीजिएगा तो आपको ये हो जाएगा किस तरह से क्वेश्चन पूछे गए थे एनटीपीसी में, आपको उसका लेवल पता चल जाएगा, किस चैप्टर से कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वो सभी आप लोग को एक बार प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखने के बाद आप लोगों को पता चल जाएगा। उस तरह से आप लोगों को जो लगेगा आप लोगों को कमजोर है उस पार्ट को आप लोग देख कर तो आप उसको कवर कर लीजिएगा। और एक बार इस तरह से आप देख लीजिएगा तो क्या होगा कि कब बहुत सारे एग्जाम में आपको क्या होता है कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को बार बार रिपीट होते रहते हैं। अगर एक दो क्वेश्चन पाँच क्वेश्चन भी अगर मिल गया, दो चार क्वेश्चन, तो समझिए कि आप लोग को उतना बोनस पॉइंट हो गया, क्योंकि रिजल्ट जो आता है, जो तैयारी किए रहते हैं उसको पॉइंट में भी कम हो जाता है नंबर, तो उसका रिजल्ट नहीं हो पाता है। तो एक बार ज़रूर आपको देख लीजिएगा, पूरा स्किप मत कीजिएगा, एक बार देखिए बस, और आप लोगों को उससे पता चल जाएगा किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। दूसरा क्वेश्चन है, यदि एक तरंग की आवृत्ति बढ़ती है तो इसका तरंग दैर्ध्य पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो जब आवृत्ति बढ़ती है तो उसका तरंग दैर्ध्य क्या हो जाता है, घट जाता है। भारत में कार्यकारी प्रमुख किसे माना जाता है? तो ये माना जाता है आपको प्रधानमंत्री को। ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नहीं है इसमें, बस वन लाइन क्वेश्चन है। सम्राट अशोक किसके उत्तराधिकारी थे? तो यह बिंदुसार के उत्तराधिकारी थे सम्राट अशोक। अगला है देखिए कि किस नदी को बंगाल का शोक कहा जाता है? तो बंगाल का शोक दामोदर नदी को और बिहार का शोक कोसी नदी को कहा जाता है। भारतीय संविधान में पहली बार संशोधन कब किया गया था? तो पहली बार संशोधन हुआ था 1951 में। हमारे चंद्रमा का चक्कर लगाने वाला उपग्रह कौन सा है? तो लूना 10 है। ये सब क्वेश्चन सभी प्रीवियस क्वेश्चन है, एक भी क्वेश्चन अति नहीं जो इधर उधर का नहीं है, सब जो भी क्वेश्चन पूछे गए क्वेश्चन है सभी हैं।
अगला क्वेश्चन है, रौलेट एक्ट को किस वर्ष पारित किया गया था? तो 1919 में। कर्णम मल्लेश्वरी किस खेल से संबंधित है? तो भार उठाना यानी वेट लिफ्टिंग से। अगला है, महाराणा प्रताप के घोड़े का नाम क्या था? तो यह चेतक। पाकिस्तान में थार रेगिस्तान से जुड़े रेगिस्तान को क्या कहा जाता है? तो चोलिस्तान कहा जाता है। थार रेगिस्तान को क्या कहा जाता है? चोलिस्तान कहा जाता है। एक डेका लीटर कितने के बराबर होता है? तो एक डेका लीटर दस लीटर के बराबर होते हैं। थर्मोस्कोप का आविष्कार किसने किया था? तो यह हो जाएगा गैलीलियो। किस बॉक्सर को द रियल डील उपनाम से जाना जाता है? इवांडर होलीफील्ड को। किसको? बॉक्सर है यह, बॉक्सिंग करने वाले, जिसे जाना जाता है इवांडर होलीफील्ड को। देखिए अगला है, ब्रिक्स में बी किस देश को प्रदर्शित करता है? तो यह ब्राजील को प्रदर्शित करता है। R Russia, I India, C China, S South Africa. तो बी किसका हो गया? ब्राजील। किसे मार्स गैस भी कहा जाता है? तो मार्स गैस मीथेन को कहा जाता है। मंगल ग्रह के कितने चंद्रमा हैं? तो मंगल ग्रह के दो, यानी कि उपग्रह। चंद्रमा का मतलब पृथ्वी का एक उपग्रह मात्र चंद्रमा है, और मंगल का दो, डिबोस और फिबोस। पृथ्वी का आकार यह एक चपटा गोला के करा आकार का है। धमनी जिसे आर्टरी कहते हैं, वह रक्त का वहन करती है जो भरी होती है ऑक्सीजन से। धमनी क्या करती है? शुद्ध रक्त का वहन करता है। कहाँ से? तो देखिए फेफड़ा जो होता है लंग्स, वहाँ से शुद्ध रक्त ऑक्सीजन मिल करके फुसफुस फुसफुसीय शिरा के द्वारा कोशिका में लाया जाता है और कोशिका फुसफुसीय शिरा के द्वारा लाया जाता है शुद्ध रक्त को। और कोशिका के बाद पूरा शरीर में धमनी के द्वारा शुद्ध रक्त को पूरा शरीर में ले जाया जाता है। तो ये क्या करता है? ऑक्सीजन ले जाता है, यानी कि शुद्ध रक्त में ऑक्सीजन होता है और अशुद्ध रक्त में कार्बन डाइऑक्साइड होता है। साइप्रस की राजधानी तो निकोसिया है। हमारी आंख में लेंस का काम क्या होता है? तो आंख की फोकस दूरी को बदलना। क्या होता है? आंख की फोकस दूरी को बदलना। बौद्ध गुफाओं के लिए प्रसिद्ध कार्लो किस राज्य में स्थित है? तो यह स्थित है महाराष्ट्र में। दाम्बुला का स्वर्ण मंदिर कहाँ पाया जाता है? तो यह श्रीलंका में है दाम्बुला का स्वर्ण मंदिर। विश्व क्षय रोग यानी टीबी दिवस 24 मार्च को मनाया जाता है। और हैकर से क्या तात्पर्य है? तो हैकर से क्या समझते हैं? वह व्यक्ति जो डेटा तक अनधिकृत पहुंच प्रा-, पहुंच प्राप्त करने के लिए कंप्यूटरों का उपयोग करता है। चलिए देखिए अगला है आपका कि आरआरबी एनटीपीसी में फर्स्ट स्टेज में अट्ठाईस तीन दो हज़ार सोलह का ही सेकेंड शिफ्ट में जो क्वेश्चन पूछा गया था, तो पद्म श्री से सम्मानित किए जाने वाले पहले हॉकी खिलाड़ी कौन है? तो पद्म श्री से सम्मानित पहले हॉकी खिलाड़ी हैं बलबीर सिंह सीनियर। सर्वाधिक ऑस्कर पुरस्कार जीतने वाले पुरुष रिकॉर्ड किसके नाम है? तो वाल्ट डिज्नी सबसे ज़्यादा पुरुष में ऑस्कर जीतने वाले हैं। अगला है पक्षियों के अध्ययन को ओर्निथोलॉजी कहा जाता है। और लीवर वह बिंदु कौन सा है जो अपने स्थान पर स्थिर रहता है? तो यह फलक्रम। क्या होता है? फलक्रम। लीवर में जो होता है वह फलक्रम का स्थान क्या होता है? नियत रहता है, यानी कि वो अपने स्थान पर स्थिर रहता है। इसी में जो अगला क्वेश्चन था ये सेकेंड शिफ्ट में ही पूछा गया था, मोटापे को मापने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो बीएमआई। किसका? बीएमआई को। सौरमंडल में सबसे छोटा उपग्रह बुध को ही कहा जाता है। भारत में सबसे पुराना बांध ग्रैंड अनिकुट जो कलाईनाई में है। दो हज़ार पंद्रह में संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया था? देखिए ये करेंट अफेयर से क्वेश्चन था, तो उस समय करेंट अफेयर पूछा गया तो उसका पेरिस हो जाएगा। पानी के अंदर किसी वस्तु का पता लगाने के लिए सोनार का, वायुयान में रडार का। पानी में पता लगाने के लिए सोनार और वायुयान में पता लगाने के लिए रडार। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा और दूसरा देश कनाडा है। पहला, पहला आपको हो जाएगा रूस। देखिए इसका आप इस तरह से याद कर कर सकते हैं कि इंडिया का है सातवां स्थान, तो इसका आप देखिए रुक जा चीन, यूएसए, ब्राजील और ऑस्ट्रेलिया को देखना है। तो रुक माने रूस, क माने कनाडा, जा का साइलेंट है, रुक जा चीन, रुक जा चीन, चीन का चीन, यूएसए और ब्राजील, ऑस्ट्रेलिया को देखना है। तो एक दो तीन चार पाँच छः और सातवां हो गया इंडिया। तो रुक जा चीन, यूएसए, ब्राजील, ऑस्ट्रेलिया को देखना है। तो हो गया आपका कनाडा। दूसरा, भारतीय संविधान में कितने मौलिक अधिकार का उल्लेख किया गया है? तो मौलिक अधिकार है वर्तमान में कितना है? छः। लेकिन पहले कितना अधिकार था? सात। अंतरिक्ष में जाने वाले सर्वप्रथम कुत्ते का नाम लैका था। किस देश का स्वतंत्रता दिवस चार जनवरी को मनाया जाता है? यह मनाया जाता है म्यांमार। म्यांमार का पहले का नाम बर्मा था। कंप्यूटर चिप का दूसरा नाम माइक्रोचिप है। सौ मिलियन किसके बराबर होता है? तो दस करोड़ के बराबर। एक मिलियन किसके बराबर होता है? तो दस लाख के बराबर।
हजार, दस हजार, लाख, दस लाख के बराबर। एक मिलियन दस लाख तो दस मिलियन एक करोड़ के बराबर। भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम का जनक किसे कहा जाता है? तो विक्रम साराभाई। अंतरिक्ष का, कार्यक्रम का जनक विक्रम भाई साराभाई। मिसाइल मैन के नाम से एपीजे अब्दुल कलाम को जाना जाता है। किस ग्रह को एक चंद्रमा का नाम गैनीमीड है? तो सबसे बड़ा उपग्रह है बृहस्पति का, और शनि का सबसे बड़ा उपग्रह है टाइटन। द्रविड़ मुन्नेत्र कड़गम डीएमके की स्थापना किसने किया है? तो सी एन अन्नादुरई ने। इंटरनेशनल योग डे, तो योगा दिवस इक्कीस जून को मनाया जाता है। अभी हाल फिलहाल जो हुआ था इन्फोर्समेंट ऐसा, उसमें भी पूछा गया क्वेश्चन था। खो खो के खेल में खेलते समय मैदान में प्रत्येक टीम को कितने, खो खो खेल में कितने खिलाड़ी होते हैं? नौ खिलाड़ी होते हैं। एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक विजेता जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? तो ये थी कमलजीत संधू। अंक गणितीय गणितीय तार्किक यानी लॉजिकल संक्रियाएं करने वाले संसाधन प्रोफेसर को क्या कहा जाता है? A L U, arithmetic logical unit. इसका फुल फॉर्म होता है अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट। किस देश ने यूएसए को स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी भेंट प्रदान किया है? तो ये किया गया फ्रांस को। पोलियो के टीका का खोज जोनाल्ड सॉक। डॉल्फ, डॉल्फिन के समूह को क्या कहा जाता है? तो डॉल्फिन जो समूह होता है उनको पौड कहा जाता है। क्या कहा जाता है? पौड। राइटर्स एक समाचार एजेंसी है, इसका मुख्यालय यूके है। कहाँ पर है? यूके। राइटर्स जो समाचार एजेंसी है उसका यूके यानी ब्रिटेन है। जो चाप का वायलिन के साथ वही प्लेटू का है, तो प्लेटू का क्या है? सितार। ए क्यू आई के से क्या अभिप्राय है? तो ए क्यू आई मतलब फुल फॉर्म इसका पूछ रहा है एयर क्वालिटी इंडेक्स। क्या हो जाएगा? Air quality index. अगला चलिए देखिए, इसमें है कि थर्ड शिफ्ट में पूछा गया क्वेश्चन है यह, चाणक्य एक अन्य नाम क्या था? तो चाणक्य को विष्णुगुप्त या कौटिल्य या चाणक्य तीनों नाम से जाना जाता है। दो हज़ार पंद्रह में मिस यूनिवर्स यानी करेंट अफेयर से है तो पिया उत्जवाइंक थे। जीवन की मूलभूत इकाई कोशिका है। प्रसिद्ध यात्री जहाज टाइटैनिक किस देश का था? तो टाइटैनिक जो था वह ब्रिटेन का था। किसने दो हज़ार पंद्रह में सर्वश्रेष्ठ एनिमेटेड फीचर फिल्म के लिए ऑस्कर पुरस्कार जीता है? तो यह बिग हीरो, यह करेंट अफेयर से है।
अगला है उत्कृष्ट नोबेल धातु क्या है? तो यह है चांदू, चांदी हो जाएगा आपका, चांदी का ए जी से सूचित करते हैं। मुक्केबाजी के लिए द्रोणाचार्य पुरस्कार किसे प्राप्त किया गया है? तो गुरचरण सिंह को। सुभाष चंद्र बोस के पिता का नाम जानकी नाथ बोस था। कौन सी नदी पश्चिम घाट से निकलती है? तो यह कृष्णा नदी निकलती है। और ऑस्ट्रेलिया का सबसे अधिक घनी आबादी वाला शहर कौन सा है? तो ऑस्ट्रेलिया का सबसे घनी आबादी सिडनी का। ऑक्टोपस के खून का रंग नीला होते हैं। देखिए ये क्वेश्चन ऐसे हैं जो बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं क्वेश्चन, वीवीआई क्वेश्चन सब है, तो एक बार जरूर इसको देख लीजिएगा। पीछे की ओर उड़ने वाले पक्षी को क्या कहते हैं? Humming bird. Mariana trench किस महासागर का है? तो प्रशांत महासागर का। प्यूरिटो गर्त अटलांटिक महासागर का और सुंडा गर्त यह हिंद महासागर का। ओएनजीसी का मुख्यालय देहरादून, स्थापना 1956 में। अभी जो वर्तमान में इसका निदेशक है ओएनजीसी का शशि शंकर। ओएनजीसी तो वर्तमान में अभी कौन है ओएनजीसी का? शशि शंकर, 1956 में स्थापना हुआ है। अगला है पृथ्वी का जल चक्र किसके द्वारा संचालित होता है? यह होता है सूर्य के द्वारा। वर्तमान में हमारे द्वारा उपयोग किए जाने वाले रासायनिक प्रतीकों की उपयोग विधि किससे तैयार की जाती है? तो वर्जिलियस के द्वारा। किसके द्वारा? वर्जिलियस के द्वारा। कौन सा खेल ओलंपिक खेल में से हटा दिया गया है? तो बेसबॉल। किसका है? अमेरिका का राष्ट्रीय खेल है बेसबॉल। सूर्य की ऊर्जा किस माध्यम से उत्पन्न होती है? तो परमाणु संलयन। किस विधि से? परमाणु संलयन। रॉबर्ट गालब्रेथ को बेहतर तरीके से किस नाम से जाना जाता है? तो रॉबर्ट गालब्रेथ को जे के रॉलिंग। तो ये भी याद कीजिएगा, यह एक प्रमुख राइटर हैं, तो इसका नाम, दोनों नाम याद रखिएगा, रॉबर्ट गालब्रेथ। थॉमस कप किस खेल से है? तो थॉमस बैडमिंटन से है। पारिस्थितिक तंत्र की संकल्पना किसने परिभाषित किया? तो यह आर्थर टांसले ने। इकोसिस्टम के बारे में सबसे पहले परिभाषित किया था आर्थर टांसले ने। तो शब्द विषुव संदर्भित करता है दिन और रात एक समान अवधि के कारण। देखिए इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है, वो जान लेते हैं कि क्या होता है। 21 जून को उत्तरी गोलार्ध में आपको दिन बड़ा होगा, रात छोटा होगा। कहाँ पर? उत्तरी गोलार्ध में। जबकि आप दक्षिणी गोलार्ध में जाइएगा तो वहाँ पर आपको रात बड़ा और दिन छोटा हो जाएगा। 21 जून को उत्तरी गोलार्ध में दिन बड़ा रात छोटा, तो दक्षिणी गोलार्ध में रात बड़ा दिन छोटा। आइएगा अगर 22 दिसंबर को, तो 22 दिसंबर को क्या होगा, आपको दक्षिणी गोलार्ध में दिन बड़ा रात छोटा, उत्तरी गोलार्ध में रात बड़ा दिन छोटा।
दो क्लियर हो गया। और एक हो आपको 21 मार्च या 22 या 23 सितंबर, यह दोनों दिन विषुवत रेखा पर दिन और रात बराबर होता है। कब? 21 मार्च, 22 या 23 सितंबर, 22 या 23 में से जो भी रहे दोनों विषुवत रेखा पर दिन बड़ा होता है। तो 21 मार्च को और 22 या 23 सितंबर को। चलिए अगला क्वेश्चन है, सबसे बड़ा स्तनपायी कौन सा है? तो ब्लू व्हेल। कौन सा शहर वास्तुकला की दृष्टि से नियोजित शहर है? यह चंडीगढ़। लाइट पेन क्या है? यह लाइट पेन क्या है? इनपुट डिवाइस है। विकास का सिद्धांत किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया था? चार्ल्स डार्विन के द्वारा। दुनिया में बोली जाने वाली दूसरी सबसे बड़ी भाषा कौन सी है? यह स्पेनिश है। और आपका है प्राचीन भारतीय गणितज्ञ कौन थे? तो भा, भास्कर थे। पौधा का कौन सा हिस्सा पानी और खनिज परिवहन को सक्षम करता है? तो पानी के लिए ले जाता है जाइलम और भोजन फल फ्लोएम होता है और पानी के लिए जाइलम। अगला है, किस अभ्यारण्य को पूर्व में भरतपुर पक्षी अभ्यारण्य के रूप में जाना जाता था? तो केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान जो अभी राजस्थान में है, उसे पहले भरतपुर पक्षी अभ्यारण्य के नाम से जाने जाते थे। तो दोस्तों हम लोग जो आज पढ़े हैं 28 तीन दो हज़ार सोलह के जो एग्जाम हुआ था एनटीपीसी, उसका previous year question first shift, second shift और थर्ड शिफ्ट का। अगर आप लोग इसी तरह का जो एनटीपीसी का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन देखिए पढ़ना चाहते हैं, अगर देखना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। देखिए इसे हम लिख कर पीडीएफ बना कर के आपको बता सकते थे, लेकिन पीडीएफ इसीलिए नहीं बनाया कि क्योंकि बहुत सारे लोग स्टूडेंट बोलने रहते हैं कि प्रीवियस क्वेश्चन नहीं अपना मन से बनाया वो क्वेश्चन या किसी किसी बुक से उठा लिया गया है, इसीलिए जो बुक था ओरिजिनल उसी से हमने यह आपको पीडीएफ बना करके यह क्वेश्चन आप लोगों को सामने लाए हैं। तो वीडियो कैसा लगा है कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा और वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.